Aftab ने किए श्रद्धा के 35 टुकड़े। ये बातें कहाँ से आती है? आफ्ताब जब 35 टुकड़ों में एक हिंदू लड़की को बांटता है, love jihad के चक्कर में श्रद्धा की हत्या कर देता है और love jihad में ना जाने कितने लड़कियों का जीवन बर्बाद कर देता है और श्रद्धा के मौत की पूरी कहानी लाइव दिखाई जाती है, फिर भी लोगों को होश में नहीं आता है। इस देश के लोगों को हर दिन धर्मांतरण कराया जा रहा है। इस देश के लोग ईसाई और मुसलमान बन रहे हैं और इस धर्मांतरण का कारण कौन बन रहा है? कहते हैं महर्षि दयानंद सरस्वती, अज्ञानी होना गलत नहीं है, अज्ञानी बने रहना गलत है। ऋग वैदिक काल में जो हमारे ऋषि महर्षि संत महंत जो करते थे, उस गुण को हम भूल गए हैं। राम और सीता जैसे अपने घरों में यज्ञ करते थे, उस यज्ञ को करना और कराना हम भूल गए। हमने अपने सत्यार्थ प्रकाश को, अपने वेद और ग्रंथ को पढ़ना भूल गए, जिस कारण हमारी बहन बेटियां love jihad के चक्कर में फंस रही हैं। हमारे लोग दलित भाइयों को जबरदस्ती जबरन उन्हें धर्मांतरण कराकर उनका धर्म परिवर्तन करा रहे हैं। श्री कृष्ण जी के जीवन चरित्र को भी पढ़ लेते तो आप ऐसे धर्मांतरण में न फंसते। श्री कृष्ण के जीवन चरित्र को तो जानो। इंसान को दिया गया सबसे बड़ा यंत्र आवाज़ है, आवाज़ उठाओ। जब सब वर्णों में विद्या सुशिक्षा होती है तब कोई भी इंसान उन्हें मूर्ख नहीं बना सकता है। इस धरती में आपको करना क्या है वो स्पष्ट जानिए। आप अपने धर्म की रक्षा करिए, आप अपने मठ मंदिर की रक्षा करने के लिए आप स्वयं तैयार रहिए। आप अपनी विरासत को जुगा करके रखिए, फ्री में नहीं मिला है। आप अपने संस्कृति को जुगाइए। हम मैं Prabhakar चौरसिया आप लोगों से ये विनती करता हूँ, ये मेरा आग्रह है, आप अपने धर्म पर अटल रहिए, आप अपने धर्म को बर्बाद ना करें। महर्षि दयानंद सरस्वती हर बार आपको सुशिक्षा देते हैं, उन्होंने कभी नया धर्म नहीं बनाया, क्योंकि धर्म एक ही होता है और वो है सनातन धर्म। सूरज उगता है सबके लिए एक है, किसी भी पंछी के लिए, किसी भी जीव जंतु के लिए अलग नहीं बनाया है। ये जो हम पर्यावरण देखते हैं, ये जो वातावरण है, जितने भी जीव जानवर इस धरती पर है, उस सब के लिए एक ही धर्म है, सनातन धर्म। कभी उसने किसी से भेदभाव नहीं किया। हमने मंदिर जाते हुए कभी किसी का अपमान नहीं किया। इस जंगल पहाड़ में हमारा जो भी हवा है, वातावरण है, उसने कभी धर्म को नहीं बांटा, लेकिन हम क्यों बांट रहे हैं? फिर आर्य समाज को लोग कहते हैं कि ये एक अलग धर्म है। नहीं, ये love jihad जैसे करतूतों को देश में जो बढ़ावा मिल रहा है उसे रोकने के लिए हमारे धर्म को पुनर्जागृति और वेद काल में वेदों की ओर लौटो और शेर के जैसे ताकतवर बनो, उस संस्कृति को पैदा करने के लिए श्री कृष्ण की तरह धर्मवान बनो, श्री राम की तरह धर्मवान बनो, इस कार्य में लगे हैं। इसीलिए हम चाहते हैं कि आप सब सुशिक्षित हो।